Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे क्लोरामफेनिकॉल मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे कि उसके बेसिक यूज़ के बारे में, जानेंगे उसका डोज क्या होता है, उसकी साइड इफेक्ट्स क्या हो सकती है, वार्निंग्स क्या रहती है और कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या रहते हैं उसको यूज़ करने पर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Subscribe करें चैनल PHARMAROCKS, अपडेटेड रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवा यूज़ होती है, उनके dose, side effects, warnings, contraindications detail में एक साल तक सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो ये कोर्स आपको ज्वाइन करना है तो हमें ये नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी सेकंड चैनल की जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, उसको भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। अब समझिए क्लोरामफेनिकॉल के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं, और यहाँ पे हम एक उसके मार्केटेड फार्मूलेशन की भी स्टडी करके जिसका नाम है Paraxin 500 capsule की, जो 250 के स्ट्रेंथ में भी अवेलेबल होता है, कि जिसके अंदर क्लोरामफेनिकॉल जो मेडिकेशन है वो 500 mg जितना एक कैप्सूल के अंदर प्रेजेंट होती है, जिसको Abbott health care private limited जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं, जो एक हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स रहते हैं। और ये सबसे पुरानी एक एंटीबायोटिक में से एक है कि जो बहुत सारी जो पुरानी एंटीबायोटिक्स जैसे कही जाती है उसमें से एक है ये क्लोरामफेनिकॉल की, जो और 1947 के अंदर जो है वो डिस्कवर की गई थी। फिर और ये मेडिकेशन के बारे में कुछ बेसिक में बताऊँ उसके यूज़, तो वो मेनिनजाइटिस की, जिसको दिमागी बुखार कहते हैं, उसके इलाज में यूज़ किया जाता है, और टाइफाइड फीवर के ट्रीटमेंट में भी यूज़ किया जाता है, कॉलेरा के जिसको हम हैजा कहते हैं उसके इलाज में, और प्लेग जैसे मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करता है। बट उसकी एक सेफ्टी वार्निंग रहती है, इन्फॉर्मेशन रहती है क्लोरामफेनिकॉल के लिए कि और जब तक आपके पास दूसरे सेफ एंटीबायोटिक्स के ऑप्शन अवेलेबल है तब तक क्लोरामफेनिकॉल को यूज़ ना करें, because उसके कुछ ऐसे Side effect है। तो वार्निंग या फिर सेफ्टी इन्फॉर्मेशन ये रहती है कि जब तक कोई सेफ एंटीबायोटिक या फिर एंटीबायोटिक का रेजिस्टेंस हो या फिर दूसरे एंटीबायोटिक काम नहीं कर रहे हैं तो ही क्लोरामफेनिकॉल को यूज़ करें, because उसके कारण कुछ ऐसे Side effects होते हैं जैसे कि बोन मेरो सप्रेशन एक उसकी बहुत बड़ी Side effect है कि जिसके कारण आपके शरीर के अंदर जो ब्लड सेल्स है उसकी काउंट कम हो जाती है, ग्रे बेबी सिंड्रोम होता है, और ब्लड सेल मतलब कि आपके आरबीसी साथों साथ आपके डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स तीनों की काउंट जो है वो ये मेडिकेशन रिड्यूस कर देते हैं। स्पेशली आपके बोन मेरो पे ही असर करता है, और बोन मेरो क्या है, हमारे बॉडी का ऐसा सेंटर के जहाँ पे प्रोडक्शन होता है हमारे ब्लड सेल का, कि चाहे वो आरबीसी हो, डब्ल्यूबीसी हो या प्लेटलेट्स। तो ये एक सेफ्टी इंफॉर्मेशन हमेशा रहती है क्लोरामफेनिकॉल के बारे में। तो ये एक एंटीबायोटिक मेडिकेशन है कि जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करती है। उसके eye drops as well as ophthalmic ointment भी अवेलेबल होती है कि जो कंजक्टिवाइटिस की जिसको हम पिंक आइस की कंडीशन कहते हैं, तो उसके इलाज में भी क्लोरामफेनिकॉल को जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे हमने बात की कि जो इंजेक्शन के थ्रू या फिर जो भी जो हम टैबलेट की बात कर रहे हैं वो tablet meningitis, plague, cholera, typhoid जैसे मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करते हैं, जिसको इंजेक्शन के थ्रू या फिर आप ओरली उसको खा सकते हैं। तो उसके डोज के बारे में हम समझे तो पैराक्सिन जो है उसका मार्केटेड फॉर्मेशन देख रहे हैं, वो 500 mg के अलावा उसके 250 mg के भी कैप्सूल्स अवेलेबल होते हैं। तो दो स्ट्रेंथ अवेलेबल है, 250 mg या फिर 500 mg, दोनों स्ट्रेंथ अवेलेबल होती है। तो जो उसका एक डोज बनता है वो रहता है 250 या फिर 500 मिलीग्राम हर छः घंटे पे पेशेंट रिसीव करता है। तो सिंपली आप समझ लो कि समझो कि आप 250 mg को लेकर चलते हैं तो हर छः घंटे पे आप देंगे तो टोटल 24 आवर्स में आप चार बार ये मेडिकेशन दे सकते हैं। तो 250 इंटू फोर तो मैक्सिमम 1000 मिलीग्राम जितनी ड्रग पेशेंट की बॉडी के अंदर जा सकती है, मतलब कि वो हो गई एक ग्राम जितनी। और अगर आप 500 mg का फॉलो करते हैं तो 500 mg into four तो हो जाएगा टोटल 2000 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन, मतलब कि दो ग्राम ड्रग जो है वो पेशेंट रिसीव करता है पर डे। तो मैक्सिमम कितना होना चाहिए, 2000 mg मतलब कि दो ग्राम, और मिनिमम एक ग्राम पर डे के हिसाब से ये मेडिकेशन जो है वो पेशेंट को दी जाती है। फिर एक और कंडीशन यहाँ पे रहती है ट्रीटमेंट की कि ज़्यादा से ज़्यादा चौदह दिन तक ही उसकी ट्रीटमेंट का कोर्स रहता है, चौदह दिन से ज़्यादा आप यूज़ ना करें, और मैक्सिमम 28 ग्राम ही टोटल 14 डेज़ में देना चाहिए। तो मतलब मान लो कि आप दो ग्राम पर डे के हिसाब से मेडिसिन दे रहे हैं तो 14 डेज़ आपने मेडिसिन दी पर डे दो ग्राम, तो हो गया आपका 28 ग्राम जितना मेडिकेशन जो वो पेशेंट ने रिसीव की। तो इस तरह से उसका डोज एंड कोर्स ड्यूरेशन बनता है क्लोरामफेनिकॉल के लिए। और यहाँ भी कंडीशन यही है कि जब कोई और एंटीबायोटिक जो सेफ है, लाइक सेफालोस्पोरिन में से है, एमिनोग्लाइकोसाइड्स में से है, पेनिसिलिन्स में से है, से, फिर फ्लॉक्सासिन्स वगैरह है, वो काम नहीं कर रही, तो ही आपके पास एक ये ऑप्शन है क्लोरामफेनिकॉल का।
चिल्ड्रन डोज की हम बात करें तो 25 से लेकर 50 mg पर केजी पर डे के हिसाब से बच्चे जो है वो ये मेडिकेशन रिसीव करते हैं। फिर और टॉपिकली समझो कि ये मेडिकेशन यूज़ की जाए कि जो आइज़ के लिए हमने बात की कि जो आई ड्रॉप्स बनते हैं तो वो पॉइंट फाइव या फिर वन परसेंट की स्ट्रेंथ में होते हैं। फिर ईयर के लिए है तो वो पाँच से दस परसेंट टॉपिकली रहेगा ईयर के लिए, और स्किन के लिए वन परसेंट के स्ट्रेंथ में ये मेडिकेशन जो है वो स्टैंडर्ड के हिसाब से यूज़ की जाती है। अब सोर्स की बात करें तो क्लोरामफेनिकॉल कैसे बनाई गई, तो क्लोरामफेनिकॉल को 1947 के अंदर बनाया गया एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म में से कि जिसका नाम है स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुएले। तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म में से ये एंटीबायोटिक को आइसोलेट की गई कि जिसका नाम दिया गया क्लोरामफेनिकॉल, और उसके बाद थोड़े टाइम के बाद उसको सिंथेसाइज किया गया केमिकली की जो मेडिसिनल केमिस्ट्रीज की जो टेक्निक होती है उसके अकॉर्डिंग टू सिंथेटिकली उसको बनाया गया। बट सबसे पहले 1947 में, तो इस हिसाब से जैसे मैंने आपको बताया कि ये काफ़ी पुरानी एंटीबायोटिक है और ये जो स्पीसीज है स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुएला की वो एक ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया की जिसमें से ये एंटीबायोटिक जो है वो सबसे पहले डेवलप की गई। अब उसके स्पेक्ट्रम की बात करें तो क्लोरामफेनिकॉल ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक कहे जाते हैं because ये चाहे एरोबिक बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो, अनएरोबिक हो, ग्राम पॉजिटिव हो, ग्राम नेगेटिव हो, रिकेसियल इन्फेक्शन हो, और सभी टाइप के इन्फेक्शन में ये यूज़ किया जाता है। बैक्टीरियोस्टेटिक एक्शन रहती है उसकी, और इन्फ्लुएंजा या फिर नेसेरिया मेनिनजाइटिस सभी टाइप के बैक्टीरियाज में उसकी इफेक्टिवनेस जो है वो देखने को मिलती है। तो और इसीलिए उसको ब्रॉड स्पेक्ट्रम कहा जाता है because बहुत सारे बैक्टीरियाज के सामने उसकी फार्माकोलॉजिकल एक्शन रहती है, जैसे कि ई कोलाई बैक्टीरिया है, यहाँ पे आप लिखो, फिर स्ट्रेप्टो स्टेफाइलोकोकस ऑरियस है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया है कि जिसके कारण बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं। तो उसमें से जो ऑक्यूलर इन्फेक्शन होते हैं जैसे कि आंखों के अंदर होता है कंजक्टिवाइटिस होता है या फिर ब्लेफेराइटिस की कंडीशन होती है, तो सभी को क्लोरामफेनिकॉल ट्रीट कर सकता है। फिर ये एक बात यह है कि वो स्यूडोमोनास एरिगिनोसा के सामने इफेक्टिव नहीं होता। तो अगर आप डिटेल में आपका कल्चर टेस्ट करवाते हैं, दूसरी एंटीबायोटिक से ठीक नहीं हो रहा और उस वक्त पता चलता है कि ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इन्फेक्शन है कि जिसका नाम है स्यूडोमोनास एरिजिनोसा, तो उसके सामने क्लोरामफेनिकॉल जो है वो इफेक्टिव नहीं है, not effective. और फिर और ये खास आपको ध्यान रखना है कि उसकी इफेक्टिवनेस कौन से स्पीसीज के सामने है सबसे ज़्यादा, कि जो ऑक्यूलर इन्फेक्शंस कहते हैं। फिर दूसरी बात यह है कि क्लोरामफेनिकॉल जो है वो हाईली एक्टिव है और साल्मोनेला, जैसे कि साल्मोनेला टाइफी है कि जिसके कारण टाइफाइड होता है, तो इसीलिए देखो कि एस टाइफी, साल्मोनेला टाइफी की जो रिस्पॉन्सिबल बनता है टाइफाइड के लिए, तो उसके लिए हाईली एक्टिव मेडिसिन कही जाती है। बट कई बार बैक्टीरिया जो है वो रेजिस्टेंस डेवलप कर देते हैं क्लोरामफेनिकॉल के लिए। फिर टेट्रासाइक्लिन से भी ज़्यादा इफेक्टिव बनता है ये मेडिकेशन। इन्फ्लुएंजा जो बैक्टीरिया होते हैं उनके सामने, बॉर्डेटेला पर्टुसिस है, क्लेबसिएला है, मेनिंजाइटिस है, एनेरोब्स बैक्टीरिया है वगैरह के सामने वो टेट्रासाइक्लिन से भी ज़्यादा इफेक्टिव साबित बनती है। बट लिमिटेशन ये आ जाती है कि उसके जो साइड इफेक्ट्स है उसके कारण कई बार उसको अवॉइड किया जाता है। फिर एंटामोइबा के सामने वो इफेक्टिव नहीं है। फिर ग्राम पॉजिटिव जो कोकाई बैक्टीरिया होते हैं जैसे कि स्पायरोचेट्स होते हैं, एंटेरोबैक्टीरिया सी एंड क्लेमाइडिया के सामने ये बहुत ही कम इफेक्टिव है। फिर और टेट्रासाइक्लिन के जैसे ही वो इनइफेक्टिव रहती है और माइकोबैक्टीरिया, सूडोमोनास और प्रोटियस वायरस और फूक के लिए। तो अगर आपको फंगल इन्फेक्शन है तो भी क्लोरामफेनिकॉल काम नहीं करती, वायरस इसके इन्फेक्शन में भी क्लोरामफेनिकॉल यूजफुल नहीं बनती, या फिर प्रोटियस इन्फेक्शन है, माइकोबैक्टीरिया का कोई इन्फेक्शन है या फिर स्यूडोमोनास। उसका फार्माकोकाइनेटिक प्रोफाइल हम देखें तो बायोबिलिटी रहती है 75 से 90 परसेंट, प्रोटीन बाइंडिंग 60 परसेंट, मेटाबॉलिज्म होता है लीवर से, हाफ लाइफ उसकी कम है 1.6 टू 3.3। इसीलिए आप देखो कि उसका जो डोज है 250 से लेकर 500 mg हर सिक्स आवर्स पे आपको ले, लेना पड़ता है। एवरी सिक्स आवर जो है वो ये डोज लेना पड़ता है। उसका रीज़न ये है कि उसकी जो एलिमिनेशन हाफ लाइफ है वो काफ़ी कम है। मैकेनिज्म की हम बात करें तो ये प्रोटीन सिंथेसिस को टारगेट करता है कि जो भी बैक्टीरिया के कारण आपको इन्फेक्शन हुआ है उसके अंदर प्रोटीन सिंथेसिस की एक्टिविटी को इनहिबिट कर देता है। कैसे करा कि यहाँ पे आप देखो ये पी साइट है और जो रिबोसोम की जो थर्ड फिफ्टी एस सब यूनिट है वहाँ पे ये वाली साइट जिसको पी साइट कहा जाता है, तो वहाँ पे ये क्या करता है, पेप्टाइड चेन जो फॉर्म होती है आगे जाके प्रोटीन के फॉर्मेशन के, तो वहाँ पे एक ये इंटरफेयर करता है और पेप्टाइड बॉन्ड के फॉर्मेशन को जो है वो इनहिबिट कर देता है कि जिससे आगे जाके प्रोटीन नहीं बन पाता और प्रोटीन ना बनने के कारण प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस जो है वो स्टॉप हो जाती है। और उसके स्पेशली जो बाइंडिंग साइट कही जाती है A twenty four twenty five, A twenty four fifty one and A twenty four fifty two residues जो रहते हैं twenty three S R R N A की जो फिफ्टी एस रिबोसोमल सब यूनिट के एक पार्ट है कि जो स्पेशली पी साइड का जो हम एरिया कहते हैं वहाँ पे ये बाइंड होके पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं होता और पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन ना हो तो प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस जो है वो स्टॉप हो जाती है। इस तरह से ये प्रोटीन सिंथेसिस करके अपने फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है। बेसिक यूज़ ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया कि वो कंजक्टिवाइटिस यानी कि पिंक आइज के ट्रीटमेंट में यूज़ की जा सकती है, और टाइफाइड बुखार जो होता है, टाइफाइड फीवर जो हम कहते हैं, यूटीआई की जो है, रिकेसियल इन्फेक्शन, कॉलेरा की जिसको हम हैजा भी कहते हैं, तो हैजा या फिर कॉलेरा में कोई और एंटीबायोटिक काम नहीं कर रही है, रेजिस्टेंस है, तो उस वक्त आपके पास एक आखिरी ऑप्शन रहता है क्लोरामफेनिकॉल का।
बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस में भी ये यूज़फुल बनता है, आई ईयर इन्फेक्शन में भी इसको यूज़ किया जा सकता है। तो pyogenic meningitis, anaerobic infections, intraocular infection, enteric fever, whooping cough, UTI, conjunctivitis सभी में क्लोरामफेनिकॉल यूज़ किया जा सकता है because उसके कैप्सूल आप यूज़ कर सकते हैं। Enteric fever, whooping cough, UTI, pyogenic meningitis, anaerobic infection और इंट्राऑक्यूलर मतलब कि जो आँख में इन्फेक्शंस होते हैं कंजक्टिवाइटिस जैसे, तो उसमें उसके आई ड्रॉप्स यूज़ किए जा सकते हैं। तो एक सेकंड चॉइस ड्रग बनती है टेट्रासाइक्लिन के ऑप्शन में कि जो ब्रूसेलोसिस है या फिर आपको ट्रीट करने हैं रिकेसियल इन्फेक्शंस और इरिथ्रोमाइसिन्स के ऑप्शन में यूज़ की जा सकती है सेकंड चॉइस ड्रग के तौर पे वूपिंग कफ के इलाज में। तो फर्स्ट चॉइस तो इरिथ्रोमाइसिन ही है, बट सेकंड चॉइस बनता है ये क्लोरामफेनिकॉल। उसी तरह से यूटीआई है या फिर कंजक्टिवाइटिस जैसे मैंने अभी आपको समझाया। बट अब यहाँ पे मेन समझिए आपकी क्लोरामफेनिकॉल की वार्निंग्स क्यों है। तो क्लोरामफेनिकॉल क्या करता है स्पेशली कि एक जानलेवा टॉक्सिसिटी कर सकता है आपके शरीर के अंदर, इसलिए उसके जो क्लिनिकल यूज़ है वो बहुत ही हाईली रिस्ट्रिक्टेड है अभी यूज़ करने पर, because ये एक सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स करता है, एक सीरियस रिस्क रहता है बोन मैरो एप्लेसिया का, कि जिसके अंदर स्पेशली आपके बॉडी के जो बोन मैरो होते हैं उसके ऊपर असर पड़ती है, जिसके कारण क्लोरामफेनिकॉल को कभी यूज़ ना करें माइनर इन्फेक्शंस के लिए। और जो अनडिफाइंड इटियोलॉजी होती है कि कोई रीज़न पता नहीं है, तो ऐसा मत करो कि डायरेक्टली आप किसी को क्लोरामफेनिकॉल प्रेस करोगे, because उसके जो Side effect है वो ऐसे है कि वो जानलेवा बन सकते हैं किसी के लिए। और जो दूसरे एंटीबायोटिक्स से समझो कि इजीली बैक्टीरियल इन्फेक्शंस ट्रीट हो सकते हैं, जैसे कि सेफालोस्पोरिन में आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे जैसे कि सेफेक्सिम है, सेफ्ट्रियाक्सोन है, वैसे जो मेडिकेशन है एमिनोग्लाइकोसाइड्स में से है, उसी तरह से पेनिसिलिन्स में से आपके पास सेफ ऑप्शन है, तब तक क्लोरामफेनिकॉल को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं रहती, because safe antibiotics जो है वो आपकी फर्स्ट चॉइस है और उनका रेजिस्टेंस हो या फिर वो यूज वो यूज़ नहीं किए जा सकते तो ही आप क्लोरामफेनिकॉल को यूज़ करें। तो यहाँ पे आप देखो एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है क्लोरामफेनिकॉल के कैप्सूल और 500 सौ एम जी की जो कंपनी ने उसका ब्रांड नेम लिया है पैराक्सिन। और यहाँ पे भी उसकी बॉक्स के ऊपर हम वार्निंग देखें तो आप देखो और ख़ास ये वार्निंग पीछे के हुए लिखी हुई कि warning blood dyscrasias may be associated with the use of chloramphenicol, it is essential that adequate blood studies be made. मतलब कि आपके बोन मैरो के ऊपर असर करती है और बोन मैरो एक ऐसी जगह है हमारे शरीर के अंदर की जहाँ पे ब्लड सेल का होता है प्रोडक्शन।
तो यहाँ पे आप अच्छे से समझिए कि ब्लड का जहाँ पे प्रोडक्शन हो रहा है, ब्लड सेल जहाँ पे बन रहे हैं, वहाँ पे समझो कि ये मेडिकेशन टारगेट करती है। तो स्पेशली जब आप ये मेडिकेशन रिसीव करते तो उस वक्त आपके शरीर के अंदर आरबीसी की मात्रा कम हो सकती है, डब्ल्यूबीसी की मात्रा कम हो सकती है और जो प्लेटलेट्स होते हैं उनकी मात्रा भी कम हो सकती है। तो इसीलिए एक वार्निंग इश्यू की जाती है उसके लेबल के ऊपर कि अगर आप क्लोरामफेनिकॉल यूज़ करते तो रेगुलर ब्लड चेकअप जो है वो करा लेना चाहिए, या फिर अगर पेशेंट ये मेडिकेशन रिसीव करते तो उसका रेगुलरली जो फोर्टीन डेज़ का समझो कि वो कोर्स लेता है तो उस वक्त ये ख़ास ज़रूरी है। फिर कोई भी ये मेडिकेशन का सेल्फ मेडिकेशन ना करे, शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है और प्रॉपर रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर या फिर मेडिकल सुपरविज़न में ही ये मेडिकेशन को यूज़ करनी चाहिए। तो इस तरह से कंपनी उसके कैप्सूल्स जो है वो डिज़ाइन करती है और उसके ऊपर भी स्ट्रेंथ लिखी है यहाँ पे देखो, पैराक्सिन और 500 की जो एक हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स रहते हैं, तो उसके जो ब्लिस्टर के ऊपर भी आप देखो ये शेड्यूल एच की वार्निंग है और नीचे वाली ये वार्निंग कि जो मेन उसके पैकिंग के ऊपर रहता है, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स रहते हैं। तो उसके रिपीटेड कोर्सेज को अवॉइड करें, एक ही बार उसको पेशेंट को प्रिस्क्राइब करें। और जैसे मैंने आगे भी आपको डोज में समझा कि दो से तीन ग्राम से ज़्यादा पर डे यूज़ ना करें। टोटल ड्यूरेशन दो वीक से कम यानी कि फोर्टीन डेज से कम होना चाहिए और मैक्सिमम ट्वेंटी एट ग्राम या फिर उससे कम ही पेशेंट जो है वो मेडिकेशन को रिसीव करे, because ये जो है वो काफ़ी साइड इफ़ेक्ट्स करता है, बोन मेरो टॉक्सिसिटी करवा सकता है, रेटिकुलोसाइट काउंट जो है वो आपके रिड्यूस करवा सकता है, ओके। और ब्लड काउंट आपको रेगुलर करवाने हैं जब भी क्लोरामफेनिकॉल रिसीव करते हैं आप। और क्लोरामफेनिकॉल को जो है वो इंडिया में उसके जो कॉम्बिनेशन है वो बैन किए गए, because chloramphenicol के साथ कोई भी दूसरी मेडिकेशन जो है वो कॉम्बिनेशन में नहीं दी जाती। उसके Side effect जैसे कि नोजिया वॉमिटिंग करता है, डायरिया जैसे common side effect, oral vaginal candidiasis, but ये उसके सबसे सीरियस Side effect है बोन मेरो डिप्रेशन और या फिर हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस और ग्रे बेबी सिंड्रोम। तो ये दो मेजर ऐसे Side effect है कि वो जानलेवा बन सकते हैं। तो इसीलिए क्लोरामफेनिकॉल को जो है वो काफ़ी इस तरह से यूज़ किया जाता है कि अगर कोई भी ऑप्शन अवेलेबल ना हो तब लास्ट में आप क्लोरामफेनिकॉल को यूज़ करते हैं। तो बोन मेरो सप्रेशन में क्या होता है, स्पेशली कि बोन मेरो डिप्रेशन या सप्रेशन के स्पेशली आपके माइटोकॉन्ड्रिया के ऊपर जो है वो असर करती है यह मेडिकेशन, जिसके कारण आपके शरीर के अंदर जो बोन मेरो जो है, जो बोन मेरो के जो माइटोकॉन्ड्रियास होते हैं उसके ऊपर स्पेशली असर करता है, जिसके कारण आपके ब्लड सेल के प्रोडक्शन ऊपर जो है वो असर पड़ती है। तो इसके कारण जो है वो आपके शरीर के अंदर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स कम हो सकते हैं। एनीमिया की कंडीशंस भी डेवलप होती है कि जो मेडिकेशन को स्टॉप करने के बाद रिवर्स हो जाती है। ग्रे बेबी सिंड्रोम प्रेगनेंसी के दौरान या फिर समझे कि न्यू बॉर्न्स को दिया जाए तो ये एक Side effect डेवलप हो सकते हैं। तो न्यू बॉर्न्स या फिर प्री मैच्योर बेबीज़ के लिए कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट में है कि उनको ये मेडिकेशन जो है वो नहीं दी जाती। फिर बोन मेरो सप्रेशन में स्पेशली जो अभी ऑलरेडी मैंने आपको समझाया कि आपकी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो सकती है, इम्यूनिटी कम कर देता है ल्यूकोसाइट काउंट कम होने से, मतलब कि डब्ल्यूबीसी कम होने से, और ब्लड क्लोटिंग को भी ये इंटरफेयर कर देता है कि जो आपके थ्रोम्बोसाइट से। फिर अप्लास्टिक एनीमिया की कंडीशंस हो सकती है इसके कारण कि जो एक रेयर बट बहुत ही जानलेवा कंडीशन है, तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस कर सकता है। कई बार ल्यूकेमिया के भी कॉम्प्लिकेशंस जो है वो चाइनीज़ रिसर्चर्स द्वारा देखा गया है क्लोरामफेनिकॉल के बारे में कि जो अगर आप बच्चों को ये देते हैं या फिर किसी भी कंडीशन में ये देते हैं तो ये आपके अंदर ल्यूकेमिया, कैंसर ऑफ ब्लड जो हम कहते हैं, ब्लड कैंसर करवा सकता है ये मेडिकेशन। तो इसीलिए उसके कॉन्ट्राइंडिकेशन है कि अगर आपको उसकी एलर्जी है, टॉक्सिक रिएक्शंस होती है प्रेगनेंसी के दौरान, लैक्टेशन के दौरान, ऑलरेडी आपकी रीनल मतलब कि किडनीज ख़राब है, आपका लीवर ख़राब है, आपको कोई हेरेडिटरी लीवर मेटाबॉलिज्म डिसऑर्डर है, आपके बोन मेरो ऑलरेडी अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, या फिर आपका लो ब्लड काउंट है आपके शरीर में बोन मेरो फेलियर के कारण, तो ऐसे लोगों को क्लोरामफेनिकॉल जो है वो नहीं दी जाती। ड्रग इंटरेक्शंस की बात करें तो ये मेडिकेशन जो है वो टोब्यूटामाइड है, chlorpropamide, warfarin, cyclophosphamide and phenytoin के साथ इंटरेक्शंस करता है। और अगर आप उसको एंटीबायोटिक्स के साथ दे दूसरे, जैसे कि एमिनोग्लाइकोसाइड से, बीटा लैक्टम से, तो एंटागोनिस्ट इफेक्ट जो है वो प्रोड्यूस कर देगी, जिससे दूसरे एंटीबायोटिक की जो बैक्टीरियोसिडल एक्शन के ऊपर असर पड़ती है और वो एंटीबायोटिक्स जो है वो इनएक्टिव हो जाती हैं। तो ऐसे ही डिटेल में सीखे मेडिसिन कोर्स में दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning, PharmaRocks के ऐप ऊपर मेडिसिन कोर्स के अंदर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें 9016312020 पे व्हाट्सएप करें। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.